हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने पोको सी पैंसठ एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका मोबाइल फ़ोन जो है ना स्लो चार्ज होता है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना है क्या है, सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन को रिबूट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने पेज आएगा, इसमें आपको रिबूट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका mobile phone automatic switch off होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रिबूट करने से, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला काम करना क्या है, देखिए कभी भी आप अपने मोबाइल फोन को चार्ज करते हैं ना तो मोबाइल फोन को चार्ज करने के लिए आपको हमेशा अपने फोन के साथ वाला चार्जर आपको यूज़ करना है। कभी कभार ऐसा होता है हम किसी भी दूसरे मोबाइल फोन का चार्जर यूज़ कर लेते हैं अपने फोन को चार्ज करने के लिए, इससे हमारा फोन जो है स्लो चार्ज होता है, क्योंकि देखिए दूसरे मोबाइल फोन का जो चार्जर होता है वो हमारे फोन को अच्छे से सपोर्ट नहीं कर पाता है, इस कारण हमारा फोन स्लो चार्ज होता है। इस बात का ध्यान रखना है। एक काम और कर, एक बात और ध्यान रखनी है, देखिए कभी भी आप अपने मोबाइल फोन को चार्जिंग पे लगाते हैं तो मोबाइल फोन को चार्जिंग पे लगा के अपने फोन को इस्तेमाल नहीं करना है, ठीक है ना। इससे भी मोबाइल फोन जो है ना स्लो चार्ज होता है। छोटी छोटी बातें आपको कुछ ध्यान में रखनी है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए आपको फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर ये अबाउट फोन के सामने अगर ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे अपडेट पे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो चार्जिंग पोर्ट होता है ना, जहां पर आप अपने चार्जर का वायर अपने फोन से कनेक्ट करते हैं, तो मोबाइल फोन का जो चार्जिंग पोर्ट है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, मोबाइल फोन के चार्जिंग पोर्ट में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण मोबाइल फोन स्लो चार्ज होता है। तो ध्यान रखिएगा, मोबाइल फोन के चार्जिंग पोर्ट को हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत दबाव या प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो चार्जिंग पोर्ट के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं, फोन का चार्जिंग पोर्ट बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फोन को रीसेट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। रीसेट आप लिखेंगे ना तो नीचे की साइड आपको ना फैक्ट्री रीसेट का एक ऑप्शन होगा थोड़ी देर में, ये वाला फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपके फोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपका मोबाइल फ़ोन स्लो चार्ज हो रहा है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं, ठीक है।